हम अपनी पॉपुलेशन को डिफाइन करने वाली बात को आगे बढ़ाते हैं जी। और देखिए Research Population से यहाँ आप थोड़ी डिटेल में देखेंगे कि क्या मुराद है। इससे पहले हमने ये कहा कि देखिए पॉपुलेशन से मुराद वो तमाम सब्जेक्ट्स हैं या एग्रीगेट ऑफ सब्जेक्ट्स हैं जिनके बारे में आप रिसर्च करना चाहते हैं। मसलन मैंने मिसाल में कहा जैसे असातिज़ा हैं, अगर मैं पंजाब प्रोविंस के तमाम असातिज़ा पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ या के पी के प्रोविंस के, या फॉर that purpose आप कह लीजिए पाकिस्तान में मौजूद तमाम असातिज़ा के बारे में कोई रिसर्च करना चाहता हूँ जो स्कूल्स में पढ़ाते हैं, तो इसका मतलब है वो तमाम असातिज़ा जो पंजाब या पाकिस्तान के पब्लिक स्कूल्स में पढ़ाते हैं वो तमाम मेरे स्टडी के की पॉपुलेशन कहलाएंगे। उस पॉपुलेशन में से अगर फिर मैंने कोई डिफ़ाइन करना होगा, मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ असातिज़ा वो जिन्होंने सोलह साल की तालीम हासिल कर रखी हो, असातिज़ा वो जिनको एक्सपीरियंस दो साल का हो गया हो। अगर मैं कोई ऐसी कंडीशंस लगा देता हूँ तो वो उस लार्जर पॉपुलेशन में से जो असातिज़ा की पॉपुलेशन थी उसमें से फिर मेरे क्राइटेरिया को सामने रखते हुए जो लोग बच जाएंगे वो इस स्टडी की पॉपुलेशन कहलाएंगे, जिस स्टडी में मैं एक क्राइटेरिया के अगेंस्ट लोगों की इंक्लूजन करना चाहता हूँ। तो ऐसे पॉपुलेशन को मैं टारगेट पॉपुलेशन कहूँगा। यानी पॉपुलेशन तो लार्जर है, पॉपुलेशन वो है जिसमें वो तमाम असातिज़ा कराम शामिल हैं जो स्कूलों में पढ़ाते हैं। फिर मैंने एक क्राइटेरिया मुकर्रर कर दिया कि उनमें से इस स्टडी के लिए टारगेट जो किए जा रहे हैं वो ये वाले असातिज़ा हैं जिनका फ़र्ज़ कर लीजिए दो साल तजर्बा हो गया पढ़ाने का, तो अब वो लोग जो हैं वो टारगेट पॉपुलेशन कहलाते हैं जो कि एक क्राइटेरिया पे बेस्ड है। उसके बाद उनमें से जब मैं डिटरमिन कर लूँगा कि ये दो साल तजर्बे वाले इतने असातिज़ा हैं, तो वो अब पॉपुलेशन बन गए मेरा टारगेट पॉपुलेशन जिसको मैंने कहा। उस टारगेट पॉपुलेशन के अंदर से भी सब के सब एक्सेसिबल नहीं होंगे। मसलन आपकी डेटाबेसेस बहुत ज़्यादा वैलिड नहीं है, आपके पास डेटाबेस में तमाम असातिज़ा का रिकॉर्ड ही नहीं है जो जो कि दो साल तजर्बा भी रखते हो और पढ़ाते हो किसी न किसी स्कूल में। तो कोई ना कोई इस तरह की कमी बेशी है जिसकी वजह से मुझे तमाम मेरा मैं इस बात में श्योर नहीं हूँ कि मेरे पास तमाम का डाटा है। तो जो डाटा मुझे मिल गया इस कंडीशंस के ऊपर, उस क्राइटेरिया के ऊपर, मैं कहूँगा कि ये एक्सेसिबल पॉपुलेशन है, ये वो पॉपुलेशन है जो मुझे अवेलेबल है। तो देखिए इन तीनों कॉन्सेप्ट्स में थोड़ा थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग का फ़र्क है। बुनियादी बात पॉपुलेशन ही है, यानी बुनियादी बात क्या है कि aggregate of individuals, aggregate of objects, aggregate of things जिनके बारे में आप रिसर्च करना चाहते हैं। अब उस एग्रीगेट को फर्दर रिफाइन करना है, आप जैसे भी करना चाहें। इस स्लाइड में जैसे दिखाया गया वो उसको दो हिस्सों में तकसीम किया गया, टारगेट पॉपुलेशन में और एक्सेसिबल पॉपुलेशन में। टारगेट से मुराद यह है कि ये उस सूरत में ये रेलेवेंट कॉन्सेप्ट होगा कि अगर आप आइडेंटिफाइड पॉपुलेशन के अंदर उनको फर्दर फिल्टर करना चाहते हैं किसी एक यार्ड स्टिक के ऊपर, किसी क्राइटेरियन के ऊपर for the purpose of study, तो हम कह देते हैं ये इसमें से टारगेट पॉपुलेशन बन गई। उस टारगेट पॉपुलेशन के अंदर थ्योरेटिकली मौजूद तमाम लोग जो उस डेफिनेशन पे फिट उतरते हैं, ज़रूरी नहीं कि मेरे पास उन तमाम से मुतल्लिक डाटा भी रेडीली अवेलेबल हो, तो मैं फिर उसको महदूद कर लेता हूँ फर्दर उन लोगों तक जिनका डाटा अवेलेबल है, और ये एज्यूम करता हूँ कि यही टोटल पॉपुलेशन है, और उसको मैं नाम दे देता हूँ एक्सेसिबल पॉपुलेशन का। उस एक्सेसिबल पॉपुलेशन में से फिर आप अगले स्टेप में सैंपल ड्रॉ करते हैं अपना। ये पहले तीन स्टेप तक पॉपुलेशन का कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो गया। जब मैंने पॉपुलेशन को डिफाइन कर लिया तो फिर अगला स्टेप मेरा शुरू होता है सैंपल पे। इनमें से जिन लोगों को मैं मुंतखब करूंगा किसी भी तरीके से अपने इस ग्रुप में जिनसे मैं डाटा कलेक्ट करूंगा, और अमूमन ये ग्रुप अपनी पॉपुलेशन के साइज़ के मुकाबले में छोटा ग्रुप होता है जिनको मैं सैंपल का हिस्सा बनाता हूँ, और जिनको मैं अपने सैंपल में शामिल कर लेता हूँ। जब मैं डाटा कलेक्शन के लिए जाता हूँ तो ज़रूरी नहीं कि वो सारे मुझे मिल भी जाएं जिनको मैंने सैंपल में रखा था। उनमें से भी कुछ ऐसे होंगे जो मेरी कोशिश के बावजूद जिन तक मैं एक्सेस नहीं कर सकूंगा, जो मुझे नहीं मिलेंगे। तो मैं सब्जेक्ट्स या पार्टिसिपेंट्स उनको कहूँगा जो मुझे उनमें से एक्चुअली डाटा दे देंगे, जिन तक मैं पहुंच जाऊंगा और डाटा कलेक्ट कर लूँगा। मैं कहूँगा ये मेरे सब्जेक्ट थे या ये पार्टिसिपेंट्स ऑफ रिसर्च हैं जिनसे मैंने डाटा लिया। सो आप इसको दो तरीकों से अगर आप देखें, पॉपुलेशन का कॉन्सेप्ट और फिर पॉपुलेशन के बाद उसमें से सैंपल। पॉपुलेशन में तीन लेवल्स में हमने रखा, और आप मुख्तलिफ किताबें पढ़ेंगे तो ये ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे भी टारगेट पॉपुलेशन और एक्सेसिबल पॉपुलेशन हो, सिर्फ और भी कॉन्सेप्ट हो सकते हैं। सैंपल भी इसी तरह से एक सैंपल है, फिर उसके अंदर से एक्सेस्ड सैंपल है। ये दोनों तसव्वुर भी मुख्तलिफ लफ्ज़ों से मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ किताबें लिखती होंगी, लेकिन ब्रॉडर आइडिया पीछे यही है जो मैंने आपके सामने रखा। अब बात रह गई कि मैंने ये उस पॉपुलेशन में से ये सैंपल निकालना कैसे है।
अभी हमने जैसे कहा ना कि एक लार्जर पॉपुलेशन में से एक स्मॉलर ग्रुप लेंगे, वो अच्छा कैसे कहलाएगा? उसके लिए तीन चार ब्रॉड से असूल हैं जो मैं, मैं अभी आपसे शेयर करता हूँ, और फिर इसकी टाइप्स में आगे जाके नेक्स्ट मॉड्यूल्स में और भी जिक्र करूँगा। लेकिन जनरल प्रिंसिपल्स के तौर पे हमें एक सैंपल से, एक अच्छे सैंपल से क्या तवक्को है, उसको रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए। यानी जिस पॉपुलेशन से मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता हो, उसकी नुमाइंदगी करता हो, ये ऐसा ग्रुप मुंतखब करूँ। इसके तरीके हैं, उन पर हम आगे नेक्स्ट मॉड्यूल्स में डिस्कशन करेंगे। प्रोपोर्शनल होना चाहिए। प्रोपोर्शनल से मुराद है अगर मेरी पॉपुलेशन में फ़र्ज़ कर लीजिए असातिज़ा ही थे तो कुछ फीमेल टीचर्स भी होंगी, कुछ मेल टीचर भी होंगे। अगर फ़र्ज़ कर लें असातिज़ा के ग्रुप में मेल टीचर ज़्यादा हैं और फीमेल टीचर्स कम हैं, तो जब मैं सैंपल ड्रॉ करूं तो फिर उसमें भी मेल टीचर ज़्यादा होने चाहिए और फीमेल टीचर कम। यानी जिनकी जिस प्रपोर्शन में वो पॉपुलेशन में हैं, आइडियली उसी प्रपोर्शन में उनको मेरे सैंपल में आना चाहिए। तो इससे भी बुनियादी तौर पे बात वही है, रिप्रेजेंटेशन बेहतर होती है, आपके सैंपल में स्टेबिलिटी आती है, उसके रिजल्ट्स में रिलायबिलिटी इससे पैदा होती है। तो लिहाजा मैं इंश्योर करता हूँ कि अच्छा सैंपल उसको कहूँगा जो प्रोपोर्शनेट होगा। और दूसरी बात कि उसका साइज़ एडिक्वेट हो। मैंने जितने लोगों को यानी पॉपुलेशन से कितने लोग ड्रॉ करने हैं सैंपल में, उसका साइज़ ना तो बहुत बड़ा हो जाए कि वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज हो, और ना ही बहुत छोटा हो जाए कि उनके रिप्रेजेंटेटिव होने के बावजूद उनकी तादाद इतनी कम हो जाए कि मैं उसके ज़रिए से कोई कंक्लूजन ड्रॉ करूं तो वो बहुत ट्रस्टेबल ना हो या उसके अंदर कोई बायस वगैरह आ जाए। सो, एक रीज़नेबल कंक्लूजन के लिए एक रीज़नेबल साइज़ ऑफ सैंपल होना चाहिए, और ये हम पढ़ेंगे आगे जाके कि एक reasonable size of sample draw करने के तरीके क्या होते हैं। और एक अच्छे सैंपल में को बायस नहीं होना चाहिए। उसमें बायसनेस ना होने का मतलब ये है कि रिसर्चर की अपनी कोई चॉइस या कोई सिस्टमेटिक बायस ना आए कि कुछ एक ख़ास तरह के लोग मुंतखब हो जाएं और एक पर्टिकुलर तरह के लोग उसमें मुंतखब ना हो पाएँ। उससे भी बुनियादी तौर पे देखिए रिप्रेजेंटेशन को फ़र्क पड़ता है। जब वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा सैंपल तो जो नताइज आप निकालेंगे फिर वो जनरलाइजेबल भी नहीं रहते। सिलेक्शन ऑफ सैंपल के वक्त जो मुझे चीज़ इंश्योर करनी है वो सिंपल एक है कि मेरा सैंपल से ड्रॉ किए हुए कंक्लूजन्स को मैं पॉपुलेशन के ऊपर जनरलाइज कर सकता हूँ, और जनरलाइजेबिलिटी को इंश्योर करने का एक तरीका ये है कि जो मैंने गुड सैंपल के करेक्टरिस्टिक्स लिखे हैं, जब आप सैंपल ड्रॉ कर रहे हो तो इन करेक्टरिस्टिक्स को इंश्योर कर लीजिए, आपके सैंपल से जो कंक्लूजन आएंगे वो जनरलाइजेबल हो जाएंगे। यानी आप चंद लोगों से नताइज अखज़ कर रहे होंगे डाटा लेके, लेकिन वो नताइज उस पूरी पॉपुलेशन के लिए काबिल इस्तेमाल हो जाएंगे।